हेलो, गुड इवनिंग, नमस्कार, सत श्री अकाल, राधे राधे दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे इस यूट्यूब चैनल में। दोस्तों अभी तक अभी तक हम आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पर हम आप लोगों के लिए फिजिक्स की क्लासेस, रेगुलर क्लासेस यहाँ पर ले रहे हैं। और रेगुलर की कड़ी में हम आप लोगों को आज काइनेटिक्स, और काइनेटिक्स का मतलब मैं आप लोगों को बताऊं तो काइनेटिक्स को हम यानी गतिकी बोलते हैं। और गतिकी का आज हम यहाँ पर पार्ट फर्स्ट यहाँ पर समझने वाले हैं। काइनेटिक्स इसको काइनेमेटिक्स इसको बोलते हैं। तो इसका पार्ट फर्स्ट है और फिजिक्स का आप लोगों को बहुत ही अच्छे से यहाँ पर क्लासेज यहाँ पर चल रही है, तो आप लोग फिजिक्स की यहाँ पर क्लासेज ले सकते हैं। यहाँ पर आप लोगों को मैं पूरी फिजिक्स का संपूर्ण सिलेबस करवाने वाला हूँ। lab assistants के अंदर जितने भी फिजिक्स आएगी सारे फिजिक्स यहाँ पर करवाने वाला हूँ और उसके अकॉर्डिंग आप लोगों के सारे क्वेश्चन भी यहाँ पर करवाने वाला हूँ, ठीक है। क्वेश्चन भी करवाऊंगा और फिजिक्स में जिस तरीके के आप लोगों की थ्योरी होगी उस तरीके की थ्योरी भी करवाऊंगा और आप लोगों के आप लोगों को लिखने की ज़रूरत भी नहीं छोड़ूंगा। आप लोगों को मैं ऐसी लिखी लिखाई एक पीडीएफ भी आप लोगों को टेलीग्राम चैनल पर सेंड कर दूंगा और उस टेलीग्राम चैनल का लिंक आप लोगों को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो वहाँ से जाकर आप लोग हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए। ज्वाइन करने के बाद आप लोगों को कुछ नहीं करना, सिर्फ ज्वाइन करना है और आप लोगों को वहाँ पर इसकी पीडीएफ मिल जाएगी, तो पीडीएफ वहाँ से आप लोग इसको डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए फिर, अगर आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर दिया होगा, ठीक है। तो फिर फटाफट से स्टार्ट करते हैं। और सब्सक्राइब करने के बाद आप लोग क्या कर देना, वो घंटी बटन का जो बटन होता है उसको ऑल पर सेलेक्ट कर लेना, ठीक है, ताकि आप लोगों को जब भी मैं वीडियो डालूँ, जब भी कोई मैं नई वीडियो डालूँ, सबसे पहले नोटिफिकेशन आप लोगों के पास में आए। और आप लोगों की क्लास का टाइम मैं फिक्स कर दूंगा ताकि आप लोगों का उसी टाइम पर मैं आप लोगों की क्लास ले सकूँगा। चलिए अब समझते हैं हम गतिकी को। गतिकी का मतलब होता है काइनेमेटिक्स। अब देखिए काइनेमेटिक्स क्या होता है, तो सबसे पहले हम जो है इसके मैकेनिक्स की बात करते हैं। किसकी? मैकेनिक्स की अगर बात करते हैं तो सबसे पहले हम बात करेंगे किसकी? यांत्रिकी की। किसकी? यांत्रिकी की अगर हम सबसे पहले बात करें तो देखिए यांत्रिकी होती क्या है, तो समझिए, समझना ये है कि भौतिक विज्ञान की वह शाखा, भौतिक विज्ञान की वह शाखा में गति और बल के बारे में अध्ययन किया जाता है, उसे हम यांत्रिकी बोलते हैं, ठीक है। तो यांत्रिकी जो होती है वो कितने तरीके की होती है, तो यांत्रिकी का मतलब समझना है कि देखिए पहली होती है गति की, क्या होती है? गति की, और दूसरी होती है दृढ़ गति की। पहली होती है सिंपल गति की और दूसरी होती है दृढ़ गति की। तो यहां पर हम पढ़ रहे हैं क्या? गति की, यानी यांत्रिकी की पहला जो पार्ट है उसको हम यहां पर पढ़ रहे हैं। क्या? यांत्रिकी का जो पहला पार्ट है उसको यहां पर हम पढ़ रहे हैं, ठीक है।
चलो तो अब हम बात कर लेते हैं क्या, तो देखिए गति की पहले, सबसे पहले बात करेंगे किसकी, गतिकी की। तो गतिकी क्या है, तो देखिए गतिकी जो है वो ये है, समझना है आप लोगों को कि गतिकी इसमें, इसमें गति का अध्ययन किया जाता है, न कि इसके उत्पन्न होने के कारणों का। यानी इसके अंदर हम गति का अध्ययन करेंगे, न कि इसके अंदर उत्पन्न होने वाले कारणों का हम इसके अंदर अध्ययन करेंगे। तो गतिकी के अंदर किसका अध्ययन करेंगे, इसका, इसके, अ, गति के अध्ययन किया जाता है, न कि इसके उत्पन्न होने के कारणों का। और दृढ़ जो गति की होती है इसके अंदर हम किसका अध्ययन करेंगे, तो दृढ़ जो गति की होती है इसके अंदर इसमें गति तथा उसके उत्पन्न होने के कारणों का अध्ययन किया जाएगा। इसमें गति का भी किया जाएगा और इससे उत्पन्न होने वाले कारणों का भी इसमें अंदर, अ, अध्ययन किया जाएगा। ठीक है, चलो अब आगे बढ़ते हैं। आगे देखिए, आगे हम बात कर लेते हैं किसकी, तो गतिकी की हम बात करते हैं आगे। तो गतिकी के अंदर आप लोग यहां पर देखिए, गतिकी के अंदर गतिकी में अब यहां पर देखिए गतिकी के हम बात कर रहे हैं, और गतिकी में यहां पर ये देखिए, ये जो है ये यहां पर आप लोगों को एक्स दिशा में दिख रहा होगा, यानी कि अगर हम इस तरीके की क्षैतिज लाइन की बात करें तो वो क्या हो जाएगी, एक्स दिशा हो जाएगी। और अगर इस तरीके की बात करें तो ऊपर वाली जो ये आप लोगों को लाइन दिख रही है इसको हम बोलते हैं वाई एक्सिस, और नीचे वाली लाइन को हम बोलते हैं एक्स एक्सिस। इसी तरीके से ये सेकंड वाला हो गया, यानी ये वाई एक्सिस हो गई, ये एक्स एक्सिस हो गई। अब देखिए यहाँ पर है पथ का समीकरण। पथ का समीकरण मतलब कि इक्वेशन ऑफ, इक्वेशन ऑफ किसकी, यानी पथ की समीकरण की बात करेंगे तो पथ के समीकरण के आपको एक्स, वाई और जेड के रूप में संबंध होता है। किसमें, एक्स, वाई और जेड में संबंध को हम यहाँ पर देखने वाले हैं। ठीक है, तो अब हम बात करेंगे पथ के समीकरण की, और पथ के समीकरण को यहाँ पर देख सकते हैं मैं किस तरीके से आप लोगों के सामने रख रहा हूँ। देखिए पथ का जो समीकरण होता है, कलर एक बार हम थोड़ा चेंज कर लेते हैं। देखिए पथ का समीकरण है, देखिए ये है पथ का एक समीकरण, और पथ का समीकरण एक्स वाई तल में एक कण एक्स बराबर फोर टी और वाई बराबर थ्री टी पर गति कर रहा है, तो इसके पथ का समीकरण हमको निकालना है। तो कैसे निकालेंगे भाई, सबसे बड़ी प्रॉब्लम यही है कि कैसे निकालेंगे। तो अब समझो इधर, इधर समझो सबके सब। देखो इधर समझना ये है कि देखो x बराबर क्या होता है, सबसे पहले बात करें x बराबर इन्होंने दिया हमको फोर टी और y बराबर दिया हमको थ्री टी, तो t is equal to कितना हो गया x अपॉन फोर। अरे बोलो हो गया कि नहीं हो गया? हो गया सर। इसके बाद में हम बात करें y की, तो y बराबर कितना हो जाएगा, अगर देखिए y बराबर क्या है थ्री टी, और तो y बराबर, y बराबर थ्री इंटू टी की जगह हम क्या रख सकते हैं, x बाई फोर रख सकते हैं कि नहीं, क्योंकि ये t के इक्वल है। तो हाँ सर रख सकते हैं, तो रख दो, क्योंकि ये t के क्या हो गया इक्वल। तो हमने y बराबर क्या रख दिया, three into x upon four रख दिया।
अब y बराबर क्या आ गया, जब हमने कैलकुलेशन किया तो y बराबर क्या प्राप्त हुआ हमको, y बराबर हमको प्राप्त हुआ थ्री बाई फोर एक्स, और ये क्या हो गई, एक सरल रेखा हो गई। Y बराबर थ्री बाई फोर एक्स और ये क्या हो गई, एक सरल रेखा हो गई। ठीक है, इसी तरीके से अगर हम आगे बात करें, इसी तरीके से आगे बात करें तो देखिए, अब देखिए आगे हम इसकी बात करते हैं और अगला हमारे पास ये है, अगला ये है कि एक्स वाई तल में एक कण x बराबर फोर्टी है, y बराबर क्या है, सिक्सटी स्क्वायर पर गति कर रहा है। तो इसके पथ का समीकरण, अब इसके पथ का समीकरण आप लोग निकाल सकते हैं इजीली, क्योंकि मैंने आप लोगों को बता दिया। तो देखिए इन्होंने फिर से कैसे निकाला है, इस बार जो पथ का समीकरण आया है वो आया है परवलयाकार। कैसा आया है, परवलयाकार। और परवलयाकार कैसे आया है जरा देखिए, जरा देखिए, देखिए इन्होंने कहा कि एक्स वाई तल में एक कण जो है, एक्स वाई तल में एक कण जो है वो कितना आ रहा है, x बराबर फोर्टी और y बराबर कितना है, सिक्सटी स्क्वायर है। तो x बराबर फोर्टी है, y बराबर सिक्सटी स्क्वायर है, तो हमने, तो हमने यहाँ से x की वैल्यू निकाली, सॉरी t की वैल्यू निकाली। तो t की वैल्यू कितनी आई हमारे पास, हमने जो फर्स्ट समीकरण इन्होंने दिया x बराबर फोर्टी, x बराबर फोर्टी से हमने, हमने क्या किया, t की वैल्यू निकाली और t की वैल्यू कितनी आई, x बाई फोर आई, आ गई। तो हमने फिर से क्या किया, y की जगह y का जो समीकरण था उसमें हमने t की वैल्यू पुट कर दी। जैसे ही हमने इसके अंदर t की वैल्यू पुट की, t की वैल्यू पुट करते ही हमको क्या मिला, तो t की वैल्यू पुट करते ही हमको मिला, हमको ये मिला, देखिए y बराबर सिक्स एक्स बाई फोर का होल स्क्वायर हमको मिला, ये मिला। अब जैसे ही हमने इसको आगे सोल्व किया, सोल्व करने के बाद हमको क्या मिला, सोल्व करने के बाद हमको ये मिला y बराबर three by eight x square. और इस बार जो, अ, ग्राफ होगा, यानी इस बार जो समीकरण हमको ज्ञात हुई वो हुई y बराबर three by eight x square, और कैसा परवलयाकार बनेगा, कैसा बनेगा, परवलयाकार बनेगा। तो I hope यहां तक आप लोगों को सब कुछ समझ में आ गया होगा। ठीक है, चलो अब आगे बढ़ते हैं। आगे है हमारे पास फिर से हमने एक क्वेश्चन और ले लिया आपके लिए। इस क्लास में हम थोड़े क्वेश्चन करने वाले हैं, आगे फिर हम समझेंगे क्या है कि अगर हम यहाँ पर क्वेश्चन करते हैं तो आप लोगों के कहा है कि एक क्वेश्चन, एक एग्जाम में एक क्वेश्चन इस तरीके का आएगा, इसलिए मैं यहाँ पर आप लोगों को ज़्यादा इस तरीके के क्वेश्चन यहाँ पर करवा रहा हूँ। ठीक है, तो चलो देखो इस बार क्या किस तरीके का समीकरण दे रहा है। इस बार इन्होंने दिया है, इस बार क्या कह रहा है जरा देखिए, देखिए तो इस बार कह रहा है कि एक्स वाई तल में एक कण x बराबर थ्री साइन टी और y बराबर थ्री कॉस थ्री कॉस पर कॉस टी है, थ्री कॉस टी पर गति कर रहा है, तो इसके पथ का समीकरण ज्ञात करना है। चलो भाई करेंगे, तो देखो कैसे करेंगे। वही दो समीकरण दे दी हमको, एक x का वैल्यू दे दिया और एक दे दिया हमको y का वैल्यू, ठीक है। तो x का वैल्यू यानी x वाली एक समीकरण और एक समीकरण किसकी, y वाली समीकरण। तो x वाली समीकरण से पहले हमने क्या किया, तो x वाली जो समीकरण है वो क्या है, थ्री साइन टी है, क्या है, थ्री साइन टी है। और y वाली जो समीकरण है वो क्या है, y बराबर थ्री कॉस टी है। तो इन दोनों को हमने क्या किया, इनका जोड़ कर दिया हमने, और जोड़ करने से हमको क्या मिला, तो जोड़ करने से हमको ये मिला मेरे प्यारे दोस्तों, देखिए कि x square plus y square is equal to nine sine square sine square t plus cos square t हमको ये मिला। और ये कैसे मिला, तो इसको करने के लिए हमारे पास इन सबको सॉल्व करने के बाद जो हमारे पास लास्ट में जो बचा वो ये बचा x square plus y square is equal to nine. और ये अगर बचता है हमारे पास, क्योंकि जो वृत्त है यानी वृत्त की जो त्रिज्या है वो कितनी आ गई, तीन आ गई। वृत्त की त्रिज्या कितनी आ गई, तीन आ गई। तो ये हुआ हमारा ये नेक्स्ट सवाल। इसके बाद में आगे देखते हैं, अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पर पोजीशन वेक्टर की, यानी स्थिति सदिश की हम बात करते हैं एक मिनट के लिए। यहाँ पर देखिए स्थिति सदिश की अगर हम बात करते हैं तो स्थिति सदिश देखिए किस तरीके से यहाँ पर स्थिति सदिश को हम डिफाइन करते हैं। तो ये हमारा वाई एक्सिस हो गया, देखिए ये हमारा क्या हो गया, ये हमारा वाई एक्सिस हो गया, अरे बोलो, ये हमारा एक्स एक्सिस हो गया, अरे बोलो हो गया। अब यहाँ पर देखिए आप लोग एक्स वाई और जेड दे रखा है हमको, तीन दे रखा है, एक्स वाई और जेड दिखा। तो इसके जो मेल मूल बिंदु से, इसका जो मूल बिंदु है, इसके मूल बिंदु से जो इसके जो स्थिर वो होंगे, इसके मूल बिंदु के जो निर्देशांक होंगे, मूल बिंदु के जो निर्देशांक होंगे वो क्या होंगे, जीरो जीरो जीरो। और अगर हम बात करें किसकी, आर सदिश की, तो आर सदिश के जो निर्देशांक बिंदु होंगे वो क्या होंगे, एक्स वाई जेड होंगे। अब होंगे, अब मेरे दोस्तों अब सुनो, अब सुनो कि आर सदिश बराबर एक्स आई सदिश प्लस वाई जे सदिश प्लस जेड के सदिश है। तो अगर हमको आर सदिश यानी मॉड ऑफ आर सदिश यानी आर सदिश का हमको परिणामी निकालना है तो कैसे निकालेंगे, तो हमको निकालना है तो हमको इसका अंडर रूट कर देना है। अंडर रूट करने के लिए x square plus y square plus z square हम कर देंगे। क्यों? क्योंकि किसी भी मूल कण की, किसी भी मूल कण की बिंदु के सापेक्ष स्थिति बताना। इस तरीके से क्यों किया, क्योंकि हमको किसी भी कण के, किसी भी कण की मूल स्थिति के सापेक्ष अगर स्थिति बतानी है तो इस तरीके से ही करना पड़ेगा। आगे बात समझ में? अरे बोलो भाई।
अब देखो, अब यहाँ पर हम बात करते हैं किसकी, दूरी और विस्थापन यानी कि डिस्टेंस एंड डिस्प्लेसमेंट की अगर हम बात करते हैं तो ये सबसे एक बड़ा पॉइंट हो जाता है समझने का, दूरी और विस्थापन। क्या है कि दूरी और विस्थापन से आपका एक क्वेश्चन जरूर बनेगा और क्वेश्चन क्या बनेगा ये भी मैं आप लोगों को बता दूंगा, ठीक है। तो सबसे पहले आप लोगों को ध्यान से इसको समझना है कि दूरी और विस्थापन का झोल है क्या, आखिर ये दूरी और विस्थापन से क्वेश्चन आता क्यों है। तो सबसे पहले हम बात करें दूरी और विस्थापन यानी डिस्प्लेसमेंट एंड डिस्टेंस, ठीक है। अब देखिए मेरे प्यारे दोस्तों, सबसे पहले तो मैं आप लोगों को एक एग्जाम्पल देकर समझाना चाहूंगा। एग्जाम्पल ये है, सबसे पहले आप लोगों का जो क्वेश्चन आता है वो ये क्वेश्चन मैं ये करता हूं। देखिए यहां पर है एक बंदा, यहां पर है एक बंदा और उसका नाम है रामू। यहां पर एक बंदा है और उसका नाम है क्या, रामू, ठीक है, उसका नाम है रामू, समझना है रामू। और यहां पर उस बंदे की स्कूल है, ये उसका स्कूल है रामू की, ठीक है, ये इसकी स्कूल है। और अब क्वेश्चन ये है, क्वेश्चन ये है कि रामू जो है, रामू जो है वो यहां से स्कूल गया और स्कूल की जो दूरी है वो है कितनी, 50 मीटर की, 50 मीटर की इसके स्कूल की दूरी है। कहाँ से, यहाँ रामू का घर है, मान लेते हैं ये रामू का घर है, और रामू के घर से और स्कूल के बीच की जो दूरी है वो है 50 मीटर, ठीक है। अगर आप लोग इस एग्जाम्पल को समझ गए तो आप लोग दूरी और विस्थापन दोनों को अच्छे से समझ जाएंगे, ठीक है। तो रामू जो अपने घर से स्कूल गया और उसकी जो दूरी थी वो 50 मीटर थी। अब वापस स्कूल से घर आ गया, स्कूल से कहाँ आ गया, घर आ गया। तो घर आने पर उसको फिर 50 मीटर की दूरी तय की उसने। तो उसने जो है दूरी तो कितनी तय की और विस्थापन कितना किया, ये आप लोगों को बताना है। क्वेश्चन बस इसी तरीके से आएगा, क्वेश्चन यही आएगा कि एक, अ, क्वेश्चन इसी तरीके से आएगा। एक एग्जांपल और देखिए मैं बता दूंगा। तो क्वेश्चन क्या आएगा, क्वेश्चन इसी तरीके से आएगा, रामू अपने घर से जो है स्कूल गया और उसकी दूरी 50 मीटर थी, और घर से, अ, सॉरी स्कूल से वापस घर आ गया और उसकी दूरी 50 मीटर थी, यानी 50 और 50 100 तो क्या हो गई, इसकी दूरी हो गई, यानी कि हंड्रेड, हंड्रेड की अगर बात करें तो यानी कि 100 तो क्या हो गई, इसकी दूरी हो गई, 100 मीटर तो इसकी दूरी हो गई। लेकिन विस्थापन जो हुआ, यानी विस्थापन जो हुआ वो क्या हुआ, जीरो हुआ। विस्थापन कितना हुआ, जीरो हुआ। तो चलो अब इसी को समझते हैं कैसे हुआ, क्या इसी को हम समझते हैं कि ये हुआ तो कैसे हुआ। अब देखो बात करते हैं, यहां पर देखिए मैंने क्या किया है, यहां पर ये एक वाई एक्सिस ले लिया और ये एक एक्स एक्सिस ले लिया, ले लिया।
ले लिया। अब यहाँ पर ये देखिए आर ए सदिश, यहाँ पर ये आर ए सदिश से आर बी सदिश की हम बात करते हैं, आर ए सदिश के नोक से आर बी सदिश की बात करते हैं। तो देखिए आर ए से ये गया और आर बी तक गया, तो आर ए जो सदिश था वो तो इनका क्या हो गया, तो आर ए जो सदिश था वो इनका प्रारंभिक सदिश हो गया, ठीक है, प्रारंभिक सदिश हो गया। लेकिन आर बी सदिश की बात करें तो आर बी जो सदिश है वो इनका क्या हो गया, अंतिम सदिश हो गया। तो यहां पर मैंने लिखा है कि आर ए सदिश जो है इनका प्रारंभिक सदिश हो गया, जबकि आर बी सदिश जो है इनका अंतिम सदिश हो गया, ठीक है। यहां तक कोई समझने की ज्यादा बात है नहीं। अब आगे बात करते हैं, आगे यहां पर लिखा हुआ है, आगे देखिए कि कण के पथ को बहुत छोटे-छोटे भागों में बांट दिया जाए। अगर देखिए एक तो ये इस, इस तरीके से गति कर रहा है, और अगर हम कण के जो ये यहां पर देखिए, अब आप लोगों को थोड़ा दिखाई नहीं दे रहा है तो आप लोग समझना, मेरे हिसाब से आप लोगों को सही दिखाई दे रहा होगा। देखिए यहां पर हम बात करते हैं, ये आर वन सदिश का एक टुकड़ा ले लिया और are to सदिश का एक टुकड़ा और आर थ्री सदिश का, यानी हम इसको छोटे-छोटे कणों में यानी छोटे-छोटे पथों में इसको बांट दें। यहां पर हम बात करें आर ए सदिश से आर बी सदिश एक पूरा लंबा क्या किया, एक रास्ता तय किया, लेकिन हम इसको अगर छोटे-छोटे रास्तों में बांट दें तो क्या होगा, तो इन सारे भागों से, इन सारे भागों के अदिश योग को दूरी कहते हैं। यानी कि अब समझना है दूरी कैसे आई, दूरी ऐसे आई कि यहां पर तो हमने पूरा एक, पूरा एक रास्ता ले लिया, यहां पर हमने छोटे-छोटे रास्ते ले लिए, तो इन जो है इन सारे भागों के अदिश योग को हम क्या कहेंगे, दूरी कहेंगे। तो दूरी बराबर आर, दूरी बराबर क्या हो गई, मॉड ऑफ आर सदिश आर वन सदिश plus mod of R two सदिश प्लस मॉड ऑफ आर थ्री सदिश dot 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 mod of R N सदिश, ठीक है। तो ये क्या हो गई, इनकी दूरी हो गई। तो अब दूरी की एक बार आप परिभाषा और सुन लीजिए। तो दूरी की परिभाषा ये है, दूरी की परिभाषा ये है मेरे प्यारे दोस्तों, सुनना सुनना भाई सुनना। दूरी की परिभाषा ये है कि दूरी द्वारा यानी कि कण द्वारा गति के दौरान तय किए गए पथ की कुल लंबाई दूरी कहलाती है। मैंने क्या कहा, रामू अपने घर से स्कूल गया, यानी कि कण द्वारा गति के दौरान तय किए गए पथ पल की लंबाई, यानी कि कुल पथ की लंबाई। तो कुल, सॉरी, कुल पथ की जो लंबाई की अगर बात करें तो रामू अपने घर से कहां गया, स्कूल गया, और स्कूल से वापस आया, यानी दूरी तो कितनी हो गई उसके, 100 मीटर हो गई। और दूरी जो होती है वो हमेशा क्या होती है, तो दूरी जो होती है वो हमेशा अदिश राशि होती है, ये याद रखना है, इंपॉर्टेंट पॉइंट है। चलो अब आगे बात करते हैं, चलो अब बात कर लेते हैं किसके, विस्थापन की। तो विस्थापन क्या होता है भाई, विस्थापन ये है, देखिए यहां पर पहले आप, अ, इसके डेफिनेशन को ना पढ़ें, पहले आप लोग यहां पर समझें। देखिए आर वन सदिश, are to सदिश, R three dot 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 R N सदिश तक गया, ठीक है, are to सदिश, आर वन सदिश, R two, R three, R three, ये गया यहां से टुकड़ों में, अगर ये बढ़ता हुआ गया। बट ये देखिए, ये इसका जो प्रारंभिक सॉरी एक मिनट पानी पी लेते हैं। देखिए देखिए यहाँ पर ये देखिए, ये जो है इसका प्रारंभिक बिंदु है क्या, ए जो है इसका क्या है, प्रारंभिक बिंदु है, और बी जो है इसका अंतिम बिंदु है। यानी कि ए जो है इसका प्रारंभिक बिंदु है और बी जो है इसका अंतिम बिंदु मान लेते हैं हम, ठीक है। ए को हमने प्रारंभिक बिंदु मान लिया और बी को हमने अंतिम बिंदु मान लिया। तो विस्थापन क्या होता है, विस्थापन ये है, अब यहां पर समझना, यहां पर देखना, यहां पर ये देखिए आर वन सदिश प्लस are to सदिश प्लस आर थ्री सदिश डॉट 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 आर एन सदिश, ठीक है। तो इन्होंने कैसे किया ये देखिए, विस्थापन का अगर सीधा सा मतलब मैं आप लोगों को समझाऊं तो विस्थापन का सीधा सा मतलब ये है कि अगर आप लोग यहां से चले, यहां ए से आप लोगों ने जो है चलना प्रारंभ किया, देखिए मैं आप लोगों को समझा देता हूं कि यहां से आप लोग ए से चलना प्रारंभ किया, चलते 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 आप लोग बी तक पहुंच गए, बी तक पहुंचने के बाद फिर आप लोग डायरेक्ट यहां से ए तक आ गए। तो आप लोगों ने जो विस्थापन यानी कि जो आप लोगों ने विस्थापन आप लोगों का जो हुआ वो हुआ जीरो। क्यों? क्योंकि आप लोग जहां पर थे आप लोग वहां पर वापस आ चुके हैं, तो आप लोगों का विस्थापन हो गया क्या, जीरो। बट अगर हम दूरी की बात करें तो दूरी देखिए यहाँ पर कितनी हो जाएगी, मान लेते हैं ये जो है यहाँ से यहाँ तक की ये जो दूरी है इसको हम 50 मीटर मान लेते हैं, तो आप लोगों की 50 मीटर तो दूरी ये हो गई। मानने के बाद हम 20 मीटर इसको मान लेते हैं, ये सीधी दूरी जो है इसको हम 20 मीटर मान लेते हैं, तो 50 और 20 70, यानी 70 मीटर आप लोगों ने क्या तय की कर ली, 70 मीटर आप लोगों ने दूरी तय कर ली। और अब आपने विस्थापन कितना तय किया, तो विस्थापन आपने जो है जीरो किया, क्योंकि आप लोग प्रारंभिक जो बिंदु से आप लोगों ने चलना प्रारंभ किया था आप लोग उसी बिंदु पर वापस आ चुके हैं, इसलिए आप लोगों ने जो विस्थापन जो तय किया है वो कितना हो जाएगा, जीरो। जबकि दूरी जो आप लोगों ने तय की है वो कितनी हो जाएगी, तो दूरी आप लोगों की 70 मीटर हो जाएगी। एग्जाम्पल से अब हम इस डेफिनेशन की तरफ चलते हैं। डेफिनेशन ये है, डेफिनेशन की तरफ अगर चलें वो डेफिनेशन को पढ़ने की कोशिश करते हो, डेफिनेशन ये है कि विस्थापन वह चीज होती है, यानी कि विस्थापन वह है इन सभी यानी इन सारे भागों को सदिश योग को विस्थापन कहते हैं। यानी ये देखिए ये सदिश के रूप में डेफिनेशन है, तो सदिश के रूप में डेफिनेशन ये है कि इन सारे भागों के सदिश योग को विस्थापन कहते हैं। इन सारे भागों का अगर हम सदिश योग करेंगे तो उसको हम क्या कहेंगे, विस्थापन कहेंगे। और विस्थापन की एक परिभाषा ये है, देखिए मैंने जो आपको समझाया वो विस्थापन की परिभाषा यहाँ है कि अंतिम सदिश, अंतिम स्थिति सदिश माइनस प्रारंभिक स्थिति सदिश। अगर हम बात करें कि अंतिम आ, आ, क्या अंतिम स्थिति सदिश माइनस प्रारंभिक स्थिति सदिश, कैसे, तो एक एग्जांपल से समझ ले।
यहाँ से देखिए ये मैंने एक बॉक्स बना दिया और बॉक्स के अंदर, बॉक्स के अंदर रामू जो है, रामू जो है यहाँ से चला, यहाँ से चला तो इसकी प्रारंभिक दूरी यहाँ से यहाँ तक ये चला, यहाँ से ये यहाँ तक चला, यहाँ से यहाँ तक चला, यानी कि ये प्रारंभिक दूरी हो गई थी, ये भी 50 और ये भी 50 है, इसको हम वर्ग मान लेते हैं, 50 से 50 100 मीटर चल लिया। लेकिन प्रारंभिक दूरी के बाद में अंतिम दूरी, तो अंतिम दूरी वापस यहाँ से और यहाँ पर आ गया, तो अंतिम दूरी भी कितनी हो गई, 100 हो गई ना। तो 100 माइनस 100 करेंगे तो विस्थापन कितना आ जाएगा, 0। तो इस तरीके से आप लोगों का विस्थापन 0 हो जाएगा। और एक है, एक विस्थापन की डेफिनेशन यहाँ पर ये क्या दे रखी है, देखिए विस्थापन की डेफिनेशन है कि सीधी दूरी, सीधी दूरी बराबर विस्थापन का परिमाण, सीधी दूरी बराबर विस्थापन का परिमाण कितनी हो जाएगी, तो सीधी दूरी बराबर विस्थापन का परिमाण हो जाएगा। ठीक है, आगे यहाँ पर समझ में अरे नहीं आई क्या, आई होगी भाई, आई होगी भाई। तो सदिश जो होती है यानी विस्थापन जो होता है वो सदिश राशि होती है। क्या विस्थापन जो होती है वो क्या होती है, तो विस्थापन एक सदिश राशि होती है। ठीक है, चलो आगे बात करते हैं। अब भाई हमारा एक देखिए क्वेश्चन ये है कि दूरी तथा विस्थापन हमको ज्ञात करना है। यहां पर हमको दे दिया एक एग्जाम्पल, और एग्जाम्पल मैंने दिया है वो बहुत ही अच्छा है। देखिए ये जो है हमारा एक एग्जाम्पल है और इसमें हमको क्या दूरी और विस्थापन हमको निकालना है, तो निकालेंगे भाई, घबराना नहीं है। ये क्वेश्चन मैं आप लोगों को करवा रहा हूं, इसके बाद मैं आप लोगों के क्वेश्चन दूंगा, वो आप लोगों को सॉल्व करना है। या तो आप घर से कर सकते हैं या फिर वीडियो को पॉज करके आप लोग यहीं पर भी कर सकते हैं। ठीक है, तो देखिए दूरी और विस्थापन की मैं बात करूं तो देखिए यहां पर ये देख, पहले तो आप डायग्राम को समझ लीजिए। डायग्राम में इसके निर्देशांक हैं 3 और 4, इसके निर्देशांक कितने हैं 3 और 4। इसकी जो लंबाई है, सॉरी इसकी जो यहां पर आप लोगों को दे रखी है वो इसका दे देखिए ये तो हो गया कर्ण, ये क्या हो गया लंब, और ये क्या हो गया आधार। तो इसका जो लंब दे रखा है वो 4 मीटर है, आधार दे रखा है 3 मीटर, और इसके जो मूल बिंदु से जो निर्देशांक दे रखे हैं वो दे रखे हैं 0 0। अब यहां पर ये देखिए नॉर्थ साउथ ईस्ट और वेस्ट, ये इसकी दिशा भी दे रखी है। अब आप लोगों को सिंपल करना क्या है, तो मेरे प्यारे दोस्तों सुनिए सुनिए जरा सुनिए, हमको निकालना है क्या दूरी। तो दूरी बराबर हम 3 मीटर प्लस 4 मीटर, यानी कि दूरी कितनी हो गई, यहां से चला और यहां तक आया वो, यहां से चलकर यहां तक आया तो 4 मीटर और 3 मीटर, अरे बोलो ना ये 4 मीटर और ये 3 मीटर, अरे बोलो हाँ कि ना, तो 4 मीटर प्लस 3 मीटर बराबर 7 मीटर इसकी दूरी हो गई। बट अगर विस्थापन की बात करें तो विस्थापन मैंने क्या बताया था, फाइनल माइनस इनिशियल, तो R final minus R initial, R final minus R initial की बात करें तो 3 I cap plus four J cap, कैसे 3 I cap plus four J cap कैसे हुआ, तो इनका जो परिणामी हमने निकाला तो आर सदिश जो आर इनका इक्विवेलेंट, सॉरी आर सदिश बराबर कितना आ गया, जीरो आ गया। विस्थापन कितना आ गया, जीरो आ गया, क्योंकि यहां से चला, यहां से चला, यहां से चला और वापस यहीं पर आ गया हमको, तो विस्थापन कितना हुआ भाई, जीरो हुआ ना रे। तो डेल्टा आर सदिश बराबर three I cap plus four J cap metre में, तो delta R mod of delta R is equal to root के अंदर three square plus four square बराबर पांच मीटर। अरे बोलो ना, आगे बात समझ में यहां तक? अरे बोलो यहां तक किसी को कोई प्रॉब्लम है तो बोलो, वरना फिर हम आगे बढ़ते हैं, ठीक है? नहीं है चलो आगे बढ़ते हैं। अब देखिए आगे, आगे देखिए यहां पर एक क्वेश्चन है और क्वेश्चन बड़ा जबरदस्त है। क्वेश्चन ये है, क्वेश्चन ये है देखिए कि एक कण, एक कण आर त्रिज्या के वर्ताकार पथ पर गति कर रहा है, तो दूरी तथा विस्थापन हमको ज्ञात करना है। विस्थापन का मतलब परिमाण हमको ज्ञात करना है, और कैसे करेंगे तो देखिए भाई कैसे करना है। तो मेरे प्यारे दोस्तों सुनो, सुनो मेरे प्यारे दोस्तों, इन्होंने हमने एक लिया सर्कल और सर्कल हमने बनाया इस तरीके से, ये इसके अंदर नहीं आ रहा है बट यहाँ पर देखिए इस तरीके से एक सर्कल लिया। सर्कल लेने के बाद, सर्कल लेने के बाद यहाँ पर ये थोड़ा बड़ा बनेगा बट कोई दिक्कत नहीं है। ये इस तरीके, सॉरी इन्होंने गलत लिया है, मैंने गलत लिया है, इन्होंने सही। देखिए अब इधर देखिए इस तरीके से बना और एक बना इस तरीके से, इस तरीके से है, और इनके अंदर जो है ठिट्ठा कौन है, ये है इधर आर, क्या है इधर, अरे बोलो भाई इधर क्या है, आर है, और इधर भी क्या है, आर है, इधर भी क्या है, आर है, दोनों जगह आर आर हो गई, ठीक है। अब क्वेश्चन ये है, देखिए क्वेश्चन ये है, फालतू की बात छोड़ो। देखिए यहां पर है कि दूरी बराबर कितना होगा, तो दूरी बराबर क्या होती है, अरे सुनो भाई, दूरी, दूरी की मैं बात करता हूं, दूरी बराबर होता है चाप, और चाप बराबर कितना होता है, त्रिज्या इंटू कोण। चाप बराबर क्या होता है, त्रिज्या इंटू कोण होता है। तो दूरी बराबर कितने हो जाएगी, आर इंटू क्यू क्या हो जाएगी ऐसा ही मात्रक में, तो विस्थापन जो हो जाएगा इसका वो हो जाएगा क्या, तो विस्थापन हो जाएगा डेल्टा आर सदिश is equal to two R sine theta by two, okay, ये हो जाएगा, ठीक है। अब मेरे प्यारे दोस्तों अब सुनो आगे, आगे मेरे बात करें, आगे हम बात करें, आगे यहाँ पर ये एक एग्जाम्पल है, और एग्जाम्पल ये है कि दूरी व विस्थापन का परिमाण आप लोगों को ज्ञात करना है। और यहाँ पर दे-, देखिए ये मैं आप लोगों को एक क्वेश्चन दे रहा हूँ, और ये क्वेश्चन आप लोगों को ज़रूर से, अ, रफ कॉपी में सोल्व करके लाना है। इसको हम नेक्स्ट क्लास में इसको डिस्कस करेंगे, नेक्स्ट क्लास में हम इसको डिस्कस करेंगे और डिस्कस ये करेंगे कि आखिर, आखिर इसका आंसर क्या आना चाहिए। ऑप्शन मैंने यहाँ पर आप लोगों को दे दिए हैं, ऑप्शन जो है मैंने आप लोगों को यहाँ पर दे दिए हैं। पहला ऑप्शन है हमारे पास ए से बी तक, दूसरा है बी से ए से सी तक, तीसरा है ए से डी तक।
ठीक है। तो दूरी और विस्थापन का क्या निकालना है, परिमाण निकालना है, ये आप लोगों को मैंने क्वेश्चन दे दिया है, ठीक है। इसके अंदर आप लोगों को दूरी और परिमाण निकालना है, ठीक है। तो ये हुआ हमारा यहां तक। अब मैं बात कर लेता हूं आप लोगों से एक चीज की, और चीज वो ये है, क्या आप लोगों को, क्या आप लोगों को इस चैनल पर केमिस्ट्री की और बायोलॉजी और जीके की क्लास भी चाहिए क्या? पहले तो आप comment बॉक्स में comment कर देना। आप लोगों को हम इलेक्ट्रिक माध्यम से इसी तरीके से पढ़ाएंगे। इसकी पीडीएफ आप लोगों को मिल जाएगी, ठीक है, सब्र रखो भाई, पीडीएफ आप लोगों को मिल जाएगी। और इसका जो पीडीएफ है वो आप लोगों को टेलीग्राम चैनल पर मिलेगा, इसलिए टेलीग्राम चैनल को क्या कर लेना, ज्वाइन कर लेना, ठीक है। क्या, टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लेना, टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लेना। ज्वाइन करने के साथ हमारा व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक भी आप लोगों को मैं डिस्क्रिप्शन में अटैच कर दूंगा, तो आप लोग व्हाट्सएप ग्रुप के लिंक को भी क्या कर लेना, व्हाट्सएप ग्रुप को भी आप लोग जो है, अ, ज्वाइन कर लेना, वहाँ पर भी मैं आप लोगों को इन्फॉर्मेशन देता रहूँगा, ठीक है। तो और कोई बात नहीं है, बट, अ, नेक्स्ट जो क्लास होगी उसमें हम और अच्छे से आप लोगों का इसको समझाने की कोशिश करेंगे, ठीक है। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट क्लास के अंदर, या फिर इसी में कंटिन्यू करें, बताओ भाई। चलो फिर मिलते हैं हम नेक्स्ट क्लास के अंदर, जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।